एक बार फिर से मैंने यूट्यूब चैनल 2.0 में आप सभी शिक्षक साथियों का स्वागत है। आज के इस वीडियो में हम दो तीन अपडेट जानेंगे। सबसे पहले हम आपको बता दें कि जियो भी मद का अलॉटमेंट से संबंधित अपडेट जानेंगे। उसके बाद सक्षमता परीक्षा एवं old pension को लेकर बड़ी अपडेट हम जानेंगे। तो पूरी जानकारी के लिए चैनल पर बने रहें। उससे पहले मेरे चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किए हैं तो कृपया चैनल को सब्सक्राइब कर ले, बेल आइकन को प्रेस कर दे ताकि आने वाले हर एक वीडियो का नोटिफिकेशन मिले सबसे पहले आपको। तो आइए देखते हैं वीडियो को विस्तार से। लगातार मेरे चैनल पर भी कमेंट आ रहा है, देख रहे हैं कि प्रत्येक जिला से कमेंट आ रहा है GOB Allotment को लेकर, जीओबी वेतन भुगतान को लेकर। अभी आपको शिवहर जिला से एसएस मद का भी लगातार कमेंट आ रहा है कि आखिर कब तक वेतन भुगतान होगा। तो आपको बता दें कि लगभग जिला में एसएस मद का माह मार्च का वेतन भुगतान हो चुका है। कुछ ऐसे ज़िले हैं जहां पर वेतन भुगतान नहीं हुआ है, तो अगले सप्ताह में निश्चित रूप से आपको वेतन भुगतान होगा। शिवहर में जिला में भी विपत्र आपको शुक्रवार को ही चला गया है, लेकिन आज बैंक बंद था जिसके वजह से वेतन भुगतान वहां नहीं हो पाया। आपको सोमवार को निश्चित रूप से वेतन भुगतान हो जाएगा। वहीं आपको बता दें कि एक कमेंट आया है भागलपुर जिला से, तो भागलपुर जिला का वेतन एसएस मद का भुगतान हो चुका है और जीओवी मद का राशि नहीं है। वहीं पश्चिमी चंपारण में भी लगातार कमेंट आ रहा है कि जीओवी का कब तक वेतन भुगतान होगा, तो पश्चिमी चंपारण में भी आपको जीओवी मद से वेतन पाने वाले सभी शिक्षकों के लिए राशि उपलब्ध नहीं है। सीतामढ़ी में भी जन नहीं है। लगभग सभी जिला में आपको जीओवी मद से वेतन पाने वाले सभी शिक्षकों के लिए राशि उपलब्ध नहीं है, जिसके वजह से भुगतान नहीं हो रहा है। कल ही मेरी बात स्नातक ग्रेड के प्रदेश अध्यक्ष पिंटू कुमार सिंह जी से हुई है। वह कल सचिवालय भी गए थे, वहां से अपडेट मिला है कि सचिवालय में आपका संचिका तैयार हो रहा है, जल्द ही आपको प्रथम किस्त जीओवी मद का चला जाएगा। आपको बता दें कि जीओवी मद का जो राशि होता है साल में मात्र तीन बार ही अलॉटमेंट पूरा साल के लिए किया जाता है। तो जो फर्स्ट किस्त है आपका अप्रैल माह में ही चला जाएगा। कल अपडेट में परिवर्तन होगा, मैं आप सभी को अपडेट दूंगा। दूसरा बात रहा को लेकर बड़ी अपडेट है, यह है कि सक्षमता परीक्षा पास सभी शिक्षकों पर विशेष शिक्षक बनने पर लग गया ग्रहण। अब राजकर्मी बनने के लिए नियोजित शिक्षकों को करना पड़ सकता है इंतजार। बिहार में आचार संहिता लागू है और इस बीच में आपको आदेश नहीं मिला है, जिसके वजह से आपको काउंसलिंग नहीं हो सकता है। अब चुनाव बाद होगा काउंसलिंग, जून में आपको काउंसलिंग होगा। उसके बाद आपको बता दें कि यह जो काउंसलिंग होगा पंद्रह से बीस दिन चलेगा। उसके बाद आपका जो होगा स्कूल अलॉट किया जाएगा रेंडोमाइजेशन। वहीं आपको बता दें कि एक पूर्व उप मुख्यमंत्री तेजस्वी यादव के द्वारा एक बयान वायरल हो रहा है, जिसमें उनके द्वारा यह बताया गया है कि मेरी सरकार बनी तो नियोजित शिक्षकों को मिलेगा old pension एवं अन्य कर्मचारियों को लेकर। यह मैंने पोस्ट भी किया है। और आपको बता दें कि इससे पूर्व में भी उनके मैनिफेस्टो में था कि प्रथम कैबिनेट के बैठक में ही नियोजित शिक्षकों को समान काम का समान वेतन दिया जाएगा, लेकिन जैसे ही वह सरकार में आए सारी आपको जो भी वादे थे भूल गए। फिर आपको चुनावी दौर चल रहा है और लॉलीपॉप सभी सरकार दे रही है कि मेरा सरकार बनेगा तो नियोजित शिक्षकों को मिलेगा old pension, समान काम समान वेतन, राजकर्मी का दर्जा। तो अब नियोजित शिक्षकों का इसका उम्मीद नहीं लग रहा है। उस पर मैंने अपडेट किया है कि आखिर शिक्षक अपना मंतव्य दें कि कितने शिक्षक इनसे सहमत हैं इनके बयान से। लगातार इस तरह का कमेंट आ रहा है कि जब सरकार में थे तो इनके तरफ से किसी भी तरह का इस तरह का कार्य नहीं किया गया, इसलिए शिक्षकों को इनसे भी उम्मीद नहीं है। आगे देखना है कि क्या कुछ होता है। तो वीडियो में इतना ही। वीडियो में लास्ट तक बने आने के लिए धन्यवाद। वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें, वीडियो को एक लाइक और करें और चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें इस तरह का शिक्षा विभाग से लेटेस्ट अपडेट पाने के लिए।